मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है आप लोग अच्छे से तैयारी में लगे होंगे और बेहतर से बेहतर बनने का कोशिश कर रहे होंगे कि मैं class 10th में बोर्ड एग्जाम 2025 में टॉपर बनने की कोशिश कर रहे होंगे। तो आज मैं आप लोगों को एक ऐसा टॉपिक बताऊंगा, ऐसा क्वेश्चन बताऊंगा जिससे आप फिजिक्स में एक क्वेश्चन मात्र याद करके, मात्र दो मिनट याद करके छः नंबर को आप कवर कर सकते हैं। तो class 10th बोर्ड एग्जाम 2025 गेस प्रश्न फिजिक्स का देखिए और छः नंबर आप मात्र दो मिनट में कवर कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं, सबसे भी भी आई प्रश्न एकदम है। देखिए, ओम के नियम को सत्यापन करें, ओम के नियम को सत्यापन करें, ये बोर्ड एग्जामिनेशन में पक्का आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ इस बार बोर्ड एग्जाम में पक्का आएगा, ये हम आपको कंफर्म कर दिए हैं। तो इसको आप जैसे जैसे लिखा हुआ है वैसे वैसे आप याद कर लीजिएगा, अपने फेयर में नोट कर लीजिएगा। ओम के नियम, ओम के नियम आइए देखते हैं अच्छा से। अचर ताप पर किसी चालक तार से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उस चालक तार के सिरों के बीच के विभवांतर के समानुपाती होती है। ओम के नियम लिख करके डैश दीजिएगा और लिखिएगा, अचर ताप किसी, अचर ताप पर किसी चालक तार से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उस चालक तार के सिरों के बीच के विभवांतर के समानुपाती होता है। तो आइए देखते हैं, यहाँ पे देखेंगे कि भी समानुपाती लिखेंगे, भी समानुपाती आर, भी समानुपाती आर, यहाँ पे समानुपाती हटेगा तो भी बराबर हो जाएगा I R, जहाँ आर क्या है, जहाँ आर एक नियतांक है। तो यहाँ तक आपका कंसेप्ट कंप्लीट है जी। आइए अब देखना आपको सत्यापन करना है। तो सबसे पहले आपको सत्यापन वाला में आपको फिगर देख लेना है। यहाँ पे आपको ये फिगर अच्छे से देखिएगा, ए का मतलब होता है ए मीटर, और ये जो दिया हुआ है इस तरीके से ये प्रतिरोध है, और भी जो है वोल्ट मीटर है, और ये है परिवर्तनशील प्रतिरोध, और ये आप जानबे करते हैं कि क्या है बैटरी, और ये क्या है जी स्विच है। तो आप अच्छे तरीके से ये फिगर को सुंदर से फेयर में पार लीजिएगा, ठीक है। और आइए इसके नीचे ही फिगर में से जितने भी चीज़ है वो सारी चीज़ को अच्छा से डिटेल्स में लिखते हैं कि ओम के नियम को सत्यापन करने के लिए, ओम के नियम को सत्यापन करने के लिए चालक तार, volt meter, ammeter, switch, battery, प्रतिरोध, परिवर्तनशील प्रतिरोध, प्रतिरोध इत्यादि को चित्रानुसार व्यवस्थित किया जाता है। यानी जितने भी चीज़ उस फिगर में लिखा हुआ था वे सारे चीज़ों को हम लोग लिखे। देखिए यही सब हम लोग के फिगर में लिखा हुआ था, बताइए। एमीटर, वोल्ट मीटर, प्रतिरोध, परिवर्तनशील प्रतिरोध, स्विच, बैटरी, चालक तार, ये सारे चीज़ों को अच्छा से लिख रहे हैं। अब देखिए लिखा हुआ देखिए आप अच्छा से कि ओम के नियम को सत्यापन करने के लिए चालक तार, वोल्ट मीटर, एमीटर, स्विच, बैटरी प्रतिरोध, परिवर्तनशील प्रतिरोध इत्यादि को चित्रानुसार व्यवस्थित किया जाता है। एमीटर को परिपथ के श्रेणी क्रम में एवं वोल्ट मीटर को परिपथ कर, परिपथ के समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। ये आप अच्छा से लिख दिए। उसके बाद आप देखिए पहला ग्राफ चेंज करके स्विच दबाकर परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है। एमीटर और वोल्टमीटर के पठन को अंकित किया जाता है। परिवर्तनशील प्रतिरोध को आगे पीछे खींचकर दोबारा पठन में अंकित किया जाता है। यह प्रक्रिया तीन से चार बार होती है। यह प्रक्रिया कितने जी? यह प्रक्रिया तीन से चार बार हो किया जाता है। एमीटर के पठन को बाई अक्ष एवं वोल्टमीटर के पठन को एक्स अक्ष पर, एक्स अक्ष पर क्या किया जाता है, दर्शाया जाता है। और देखिए आप ग्राफ देखिए अच्छा से, ये मेरा ग्राफ है, ठीक है जी। ये क्या दिया हुआ है, ये है विद्युत धारा और नीचे दिया हुआ क्या, वोल्ट मीटर। तो ठीक है, जैसा देख लीजिए ऐसे करके दिखा देते हैं। और ये मेरा एक्स अक्ष, तो आप ऐसे इस तरीके से ग्राफ को पार दीजिएगा और इसके नीचे आप ये लिख दीजिएगा कि एमीटर के पठन एवं वोल्टमीटर के पठन के एमीटर के पठन एवं वोल्टमीटर के पठन को ग्राफ खींचने से एक सीधी सरल रेखा प्राप्त होती है, जो यह दर्शाता है कि ओम का नियम सत्य है। अगर आप ये पूरे अच्छे तरीका से बोर्ड एग्जाम में लिख देते हैं तो आपको छः नंबर पक्का मिलेगा। तो मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो के साथ।